सो, आज हम लोग क्लास 11th Commerce का पहला चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम है CLASSIFICATION OF HUMAN ACTIVITIES, जिसमें हम लोग economic and non economic activities के बारे में पढ़ने जाएँगे। And before I begin with this chapter, अगर आपको मेरे साथ लाइव क्लासेस के अंदर क्लास 11th के तीनों सब्जेक्ट्स की तैयारी करनी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाने वाला है। फटाफट से आप स्पार्टन्स क्लास 11th में एनरोल कर सकते हैं। The fees is just on 10,000 rupees. इसके अंदर मैं आपको तीनों सब्जेक्ट्स अकाउंटेंसी, ECONOMICS और COMMERCE सिर्फ मैं ही पढ़ाने वाला हूँ। इसकी क्लासेस चलती हैं शाम को 7 बजे से लेकर शाम के 8 बजे तक। I hope अगर आपको लगे तो आप जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं, because this will certainly gonna help you guys in preparing for your class 11th examinations. तो चलिए बॉस देखते हैं चैप्टर नंबर 1 में हमें पढ़ना क्या-क्या है, इस चैप्टर में सिलेबस में क्या-क्या चीजें हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है मीनिंग ऑफ ह्यूमन एक्टिविटीज के बारे में पढ़ेंगे, ये ह्यूमन एक्टिविटीज होते क्या हैं। Then हमको पढ़ना है CLASSIFICATION OF HUMAN ACTIVITIES के बारे में। क्लासिफिकेशन में हमको पहली चीज पढ़नी है इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होती है, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज क्या होती है, टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटीज कौन-कौन सी है, बिजनेस, प्रोफेशन और, आ, जॉब, या हम लोग, uh, रिक्रूटमेंट एम्प्लॉइज के बारे में बात करेंगे। फिर डिस्टिंक्शन बिटवीन बिजनेस, प्रोफेशन और एम्प्लॉयमेंट के बारे में हमको पढ़ना है। It's a very very small chapter, so we'll be concluding in within like 20-25 minutes. So बस फोकस करके रखेंगे। और आपको एक बात अच्छी बताना चाहता हूँ कि अगर आपको इस चैप्टर के नोट्स चाहिए हैं जो कि मैं स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, वो आप हमारे फ्री study material सेक्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। That is free for everybody out there. आपको हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है Obsession An Entrance Hub, जिसका डिस्क्रिप्शन भी लिंक पर मिल जाएगा आपको। और वो डाउनलोड करने के बाद फ्री study material सेक्शन में जाएँगे, आपको इस चैप्टर के नोट्स साथ में बाकी सब्जेक्ट्स के भी नोट्स वहीं पर अवेलेबल करा दिए जाएँगे। सो विश you luck. तो चलो बॉस शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं ये ह्यूमन एक्टिविटी होती क्या है। वो सारी एक्टिविटी जो ह्यूमंस करते हैं टू सेटिस्फाई ह्यूमन नीड्स, उसको हम लोग ह्यूमन एक्टिविटी करते हैं। ऐसे घर में हम खाना बना रहे हैं, हम घूमने जा रहे हैं, हम किसी के यहाँ नौकरी करते हैं, जैसे मैं टीचर हूँ, मैं पढ़ा रहा हूँ, ये सारी चीजें क्या हैं? ये सारी चीजें ह्यूमन एक्टिविटी हैं। लेकिन एग्जाम में आया तो लिखेंगे क्या? Human activities are undertaken to satisfy human wants. वो सारी एक्टिविटीज जो ह्यूमंस के द्वारा की जाती हैं to satisfy human wants is known as human activity. चलो बेटा, अब ह्यूमन एक्टिविटीज को दो पार्ट में क्लासिफाई किया गया है, एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है और दूसरा नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है। आसान भाषा में मैं तुमको बताऊँ, इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब होता है वो सारी एक्टिविटीज जो पैसा कमाने के लिए ली जाएँ। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज वो सारी एक्टिविटीज जो पैसा कमाने के लिए नहीं किया जाता है उसे नॉन, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं। लेकिन हमारी टेक्स्ट बुक्स जो कि मैं फॉलो कर रहा हूँ, जो सीबी गुप्ता बुक फॉलो कर रहा हूँ, वो क्या कहती है?
All those activities, economic activities के बारे में पढ़ने आ रहे हैं। All those activities that are undertaken to earn income oblique money oblique profit, वो सारी एक्टिविटीज जो पैसा कमाने के लिए किया जाता है उसको हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं। जैसे कि मैं यूट्यूब पर जो पढ़ा रहा हूं that is a non economic activity, लेकिन मैं वही चीज स्पार्टन के बैच में पढ़ा रहा हूं, it's a economic activity for me. तो आप लोग बात समझ पा रहे हो। चलिए इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स जानते हैं कि इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं। सबसे पहले कैरेक्टरिस्टिक्स पर आते हैं, यह है इकोनॉमिक मोटिव। इकोनॉमिक मोटिव मतलब पैसे का motive. The main motive behind these activities is to earn money. Basic objective होता है कि हमें पैसा कमाना है, इसलिए इस एक्टिविटीज को किया जाता है। जैसे कि आपके पापा कहीं जॉब करने जाते होंगे, बिजनेस करते होंगे, कुछ भी करते होंगे जिससे पैसे कमाएं, वो सब इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए अंदर आता है। दूसरा है प्रोडक्टिव। अब प्रोडक्टिव का मतलब क्या है? It involves या तो production of goods and services, या distribution of goods and services, या exchange of goods and services. इसके अंदर या तो प्रोडक्शन या डिस्ट्रीब्यूशन या एक्सचेंज आएगा ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। तो हम कुछ प्रोड्यूस कर रहे होंगे, या हम कुछ चीजें एक्सचेंज कर रहे होंगे, या हम कुछ चीजें डिस्ट्रीब्यूट कर रहे होंगे, यहां से हम पैसे कमाएंगे। थर्ड एक्टिविटी आती है, तो थर्ड फीचर है वो है इकोनॉमिक रिसोर्सेज। इकोनॉमिक रिसोर्सेज का मतलब क्या है? The use of economic resources such as land, labour, capital etcetera. भाई इकोनॉमिक एक्टिविटी में हमारे इकोनॉमिक रिसोर्सेज का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि क्या है? लैंड है, लेबर है, कैपिटल है और बाकी सारे रिसोर्सेज। अब आते हैं रैशनल यूज। रैशनल यूज का मतलब क्या है? You should utilize your resources in an optimum way so that आपके रिसोर्सेज वेस्ट ना हो। तो रैशनल यूज क्या बोलता है? Welfare of society can be maximized when best possible use of resources is made. भाई हम ज्यादा से ज्यादा इकोनॉमी का, हमारी सोसाइटी का वेलफेयर कर पाएंगे जब हम सारे रिसोर्सेज को मैक्सिमम इस्तेमाल कर सकते हैं विदाउट एनी वेस्टेज। अगला फीचर क्या कहता है? Economic growth. Economic activities determine the level of economic development of a country and standard of living. हमारी देश जितनी तरीके से ग्रोथ करेगा, हमारे पास पैसे जितनी अच्छी तरीके से आएंगे, उतनी ही अच्छी हमारी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हो जाएगी। भाई अगर पहले याद करो हम लोग वो, अ, let's say हम लोग, अ, इंफीरियर गुड्स को कंज्यूम करते थे, अगर हमारे पास पैसा आ गया तो हम अब सुपीरियर प्रोडक्ट्स को कंज्यूम करना शुरू कर देंगे। ये बता रहा है लेवल ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ। चलो भैया चलो अब हम आ-, आगे बढ़ते हैं। अगला फीचर है लीगली वैलिड। मतलब देखो भाई इकोनॉमिक एक्टिविटी कहती है वो सारे, वो सारे जरिया जहां से पैसे कमाए जा सके वो सब इकोनॉमिक एक्टिविटी है, लेकिन it should be as per law. ऐसा नहीं फिरौती ले ली है, ऐसा नहीं कि भैया हम लोग क्या करें, मर्डर कर रहे हैं, किडनैपिंग कर रहे हैं, पैसा तो सर वहां से भी आ रहा है, खूब पैसा आ रहा है, मजे ही मजे। ना भैया ऐसा नहीं होगा, वो इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं करा सकती। गैम्बलिंग कर रहे, सट्टे लगा रहे, जुआ खिलवा रहे, वो सब एक्टिविटीज जो इंडिया में एज पर लॉ वैलिड हैं उसको हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी कहेंगे। तो human activities perform for economic gain are called economic activities only when they are lawful. जब तक वो एज पर लॉ हैं तभी तक वो इकोनॉमिक एक्टिविटी का हिस्सा है। अगले पॉइंट पर आते हैं। अगला पॉइंट है बेटा हमारा सोशली डिजायरेबल। सोशली डिजायरेबल का मतलब क्या है? <clears throat> These activities must be in accordance with the expectations and norms of the society. भाई जैसा हमारी सोसाइटी एक्सपेक्ट कर रही है, जैसे हमारी सोसाइटी के नॉर्म्स है, उस हिसाब से हमको बिजनेस एक्टिविटी आगे चलानी है। तो it should be socially desirable for everybody. ठीक है, बात समझ आ रही? पूरी सोसाइटी मांगती हो। ऐसे let's say, let's say मैं पढ़ा रहा हूं, मैं टीचर हूं, तो सोशली डिजायरेबल प्रोफेशन है हमारा। लोग चाहते हैं कि टीचर्स आए और पढ़ाएं, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, सेम वेज, मतलब वो सारा काम करिए जो सोशली एक्सेप्टेबल हो। ऐसा ना हो कि मर्डर करे जा रहे हैं भाई साहब। चलो भैया आगे आते हैं, हम लोग देखते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है। वो सारी एक्टिविटी जो पैसा कमाने के लिए नहीं है तो किसके लिए है, आओ देखते हो। Those activities which are undertaken to satisfy social, religious, cultural and sentimental requirements and not for monetary gains. वो सारी की सारी चीजें जो कि social, religious, cultural, sentimental needs को सेटिस्फाई करें, उन एक्टिविटीज को हम लोग नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज बोलते हैं। और ये एक्टिविटीज पैसा कमाने के लिए नहीं है साहिब। जैसे कौन-कौन सी एक्टिविटीज, जैसे पहला देखो लव एंड अफेक्शन। तुम्हारी मां तुम्हें खाना खिलाती है, प्यार से रोटी बनाकर चावल बनाकर तुम्हें खिला रही है, खिलाने के बाद ये थोड़ी बोलती है ये लो चिंटू तुम्हारा बिल, लाओ पैसे भरो, ऐसा तो नहीं बोलने लगती मम्मी। ऐसा प्यार से खिला रही ना मम्मी पापा दोस्त, और जो तुम जिसको प्यार समझते हो प्यार नहीं है बेटा, वो टेंशन मत लो, ठीक है ना, वो लाइबिलिटी है, ठीक है। तो लव एंड अफेक्शन से अगर कोई काम किया जाएगा तो वो मॉनेटरी गेन के लिए नहीं है। दूसरा पर्सनल सेटिस्फैक्शन, मुझे मेडिटेशन करना पसंद हो तो पसंद है, अब मेडिटेशन करने के लिए मुझे कोई रुपया थोड़ा ना दे रहा है। सिमिलरली फिजिकल नीड्स, मुझे लगता है कि मुझे फिट होने के लिए मुझे जिम करना चाहिए, मुझे मॉर्निंग वॉक करनी चाहिए, मैं जा रहा हूं। अब ऐसा थोड़ा ना है मुझे मॉर्निंग वॉक करने के पैसे मिल रहे हैं। उसके बाद क्या लिखा हुआ है यहां पर, अगला पॉइंट है रिलीजियस ऑब्लिगेशन। अगर मुझे लगता है कि नमाज पढ़ना ठीक है, मुझे लगता है मंदिर में जाना सही है, मुझे लगता है प्रेयर करना सही है, तो मैं अपने रिलीजियस नीड्स को पूरा कर रहा हूं। अब मुझे मंदिर में पूजा करने के लिए कोई पैसे थोड़ा देने आ रहा है। फिर अगला क्या लिखा है, सोशल ऑब्लिगेशन। अब सोसाइटी के लिए हम तो कुछ भी काम कर रहे हैं, let's say मैं, मैं, अ, let's say park को सही कर रहा हूं, let's say मैं स्ट्रे डॉग्स को खाना खिला रहा हूं, तो वो सोशल ऑब्लिगेशंस हैं, वो भी मुझे पैसे मिल थोड़े रहे हैं। और लास्ट है यहां पर पैट्रियोटिज्म, मैं देशभक्ति के लिए कुछ काम कर रहा हूं, मैं देश के लिए काम कर रहा हूं, ऐसा नहीं कि देश के काम करने के लिए मुझे कोई पैसा मिलने जा रहा है। तो ये सारी चीजें नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज कहलाती हैं। अब आते हैं टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक एक्टिविटी पे। सबसे पहली एक्टिविटी के ऊपर आते हैं बिजनेस। आजकल बड़ा फेमस है बिजनेस, बिजनेस, बिजनेस बहुत फेमस चीज है। एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ जब से शार्क टैंक इंडिया आया है इंडिया में, तब से लोग बनना ही एंटरप्रेन्योर्स चाहते हैं। लेकिन है क्या All those economic activities which are concerned with, अब सुनो, which are concerned with production, ये कीवर्ड है इसका, and exchange of goods and services with the object of earning profit. Profit कमाने के लिए किसी भी तरह के गुड्स का प्रोडक्शन करना, प्रोडक्ट्स, गुड्स का और सर्विसेज का दोनों का, गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करना या exchange of goods and services करना with the aim of earning profit is known as business. लेकिन अनटिल एंड अनलेस ये लॉ के अंदर किया जा रहा हो, ऐसा कोई काम जो अनलॉफुल है वो बिजनेस की कैटेगरी में नहीं आएगा बाबू। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रोफेशन क्या होता है? प्रोफेशन कल की डेट में तुम चार्टर्ड अकाउंटेंट बन जाओगे तो क्या है, तुम प्रोफेशनल हो गए। सिमिलरली लेट्स से तुमने कल की डेट में एमबीए इन फाइनेंस कर लिया या एमबीए पढ़ाई कर ली, या तुमने आगे चलकर डॉक्टर कर लिया, अब तुम नहीं कर सकते, COMMERCE लियो, डॉक्टर्स हो गए, ठीक है, लॉयर्स हो गए, ये सारी चीजें क्या आती है, प्रोफेशंस के अंदर आती हैं। अब प्रोफेशन होता क्या है? An occupation which involves application of specialised knowledge and skills to earn a living. किसी एक चीज में जब आपकी स्पेशलाइज्ड नॉलेज लगती है जिससे आप अपनी लिविंग को चला रहे हो, जैसे एक डॉक्टर है, डॉक्टर ने एमबीबीएस कर लिया तो उसके लिए क्या हुआ, कहां से एमबीबीएस किया, उसने डॉक्टर की पढ़ाई, उसने मेडिसिन की पढ़ाई सीखी है, तो हम कह नहीं सकते उसके पास है स्पेशलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज। जैसे आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गए हो तो आपके पास स्पेशलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज है। कल की डेट में आप एडवोकेट बन गए हो, लॉयर बन गए हो, तो क्या है, आपके पास स्पेशलाइज्ड बॉडी ऑफ नॉलेज है। दूसरा, रिस्ट्रिक्टेड एंट्री, ये सारे इनके फीचर्स हैं। रिस्ट्रिक्टेड एंट्री मतलब कोई भी डॉक्टर नहीं बन सकता है। ऐसा सोचूं मैंने बीकॉम कर लिया, अब मैं डॉक्टर, आज से मैं पेट फाड़ूंगा लोगों के, नहीं, कोई भी नहीं कर सकता है। There is a restricted entry, you need to have some specialised body of knowledge, then only you can continue with your profession. फिर क्या है, there should be a formal education and training. जैसे डॉक्टर्स की एक फॉर्मल एजुकेशन होती है, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की एक फॉर्मल एजुकेशन होती है, देयर आफ्टर उनकी एक प्रॉपर ट्रेनिंग होती है, उसके बाद वो मार्केट में अपना काम कर सकते हैं। And there is a professional association, मतलब एक प्रोफेशनल बॉडी होती है जो गवर्न करती है। जैसे चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की आईसीएआई है, institute of chartered accountancy of India, वो एक बॉडी होती है जो आपको लाइसेंस देती है। वैसे मेडिसिन को, अ, प्रोवाइड करने के लिए डॉक्टर्स के लिए भी एक स्पेशलाइज्ड बॉडी है जो आपको लाइसेंस देती है प्रैक्टिस करने के लिए। Then there is a service motive, आप सर्विस प्रोवाइडर होंगे और उस सर्विस के लिए पैसे चार्ज करेंगे। जैसे आप चार्टर्ड अकाउंटेंट है तो किसी का आईटीआर फाइल कर रहे हैं या टैक्सेशन का डिस्कशन कर रहे हैं, ऑडिट कर रहे हैं, तो आप उनके लिए एक सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और उस सर्विस के बदले में पैसा कमा रहे हैं। सिमिलरली डॉक्टर आपको देखता है, आपको दवाई लिखता है, उसके बदले में पैसे ले लेता है। फिर लास्ट क्या है, there is a formal code of conduct. तुम अगर डॉक्टर्स को, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को, लॉयर्स को देखोगे ना तो they, they, they have a formal code of conduct. ऐसे नहीं कि किसी भी तरह बात कर रहे हैं, ठीक है। There is a formal code of conduct which is conducted, which is told by their professional association. उनको कैसे बिहेव करना है ये प्रोफेशनल एसोसिएशन उनको बताता है कि doctor should behave in this particular manner और a chartered accountant should behave in this particular manner. ठीक है, अब आते हैं अगले टॉपिक पर और अगला टॉपिक है एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट क्या होता है? An economic activity where people work for others in exchange of some remuneration. Remuneration मतलब सैलरी।
मतलब वेजेस। सैलरी मतलब जो महीने के अंत में मिले, वेज मतलब जो रोज रोज मिले, ठीक है ना। मतलब अगर आप किसी और के यहाँ नौकरी करने जा रहे हैं, हो सकता है कल की डेट में आप बहुत बड़े, अ, कॉलेज से पढ़ाई करें, आप CUET का पेपर देकर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी पहुंचे और वहां से किसी बिग फोर कंपनी में आप काम कर रहे हो, तो बड़ी कंपनी में जाकर नौकरी करेंगे, नौकरी के बदले में मिलता है पैसा, उस चीज को बोलते हैं हम लोग एम्प्लॉयमेंट। और the person who works for others is called employees. आप किस, आप अगर जाके किसी के यहाँ नौकरी करेंगे तो आप क्या कहलाएंगे? आप एम्प्लॉइज कहलाएंगे और आपको बदले में सैलरी मिलेगा। तो सबको समझ में आया एम्प्लॉइज क्या होते हैं, एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, प्रोफेशन क्या होता है और बिजनेस क्या होता है। अब आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है, मैं आपको नोट्स में एक प्रॉपर जगह छोड़ रहा हूं और ये आपको होमवर्क करना है। आपको कोई छह डिफरेंस प्रिपेयर करने हैं between business, profession and, uh, employment. आपको इसके छह डिफरेंस मुझे लिखकर जरूर बताने हैं और अगर आप इंस्टाग्राम के ऊपर हो तो जरूर मुझे टैग करना so that I can reshare your story. इतना करना पड़ेगा और बस आज के लिए बहुत भैया। चलिए अब जा सकते हैं आप सभी लोग। Chapter number 1 in commerce is done from my end. This is Shubham Jagdish signing off from today's class. तुम्हें लगता है कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, कुछ पूछना है रिलेटेड टू एनीथिंग, तो आप फोन कर सकते हैं eight double one two six zero one two three four पर, या आप कॉल कर सकते हैं eight two nine nine three six four four nine four के ऊपर। आपकी सारी समस्याओं का समाधान इन दोनों नंबर पर मिल रहा होगा। Lots of lots of love. Shubham Jagdish signing off.